नमस्कार, मैं कृष्णा सोनी मेरे चैनल पर आपका स्वागत करती हूँ। आज हम बनाने जा रहे हैं सूजी का बहुत ही स्वादिष्ट नाश्ता। ये बहुत ही स्वादिष्ट लगता है और पौष्टिकता से भरपूर है। इसमें मैंने बहुत सारी सब्जियां ऐड की है। तो सब्जियों में यहाँ मैंने बारीक कटा हुआ टमाटर लिया है, ये एक मीडियम साइज़ का टमाटर है। थोड़ी सी मैंने यहाँ पत्ता गोभी ली है, थोड़ी सी मैंने यहाँ गाजर, एक छोटी साइज़ की मैंने यहाँ गाजर ली है। इन दोनों को मैंने कद्दूकस कर लिया है। टमाटर को बारीक बारीक काट लिया है। एक मैंने यहाँ मीडियम साइज़ का प्याज लिया है, जिसे भी मैंने यहाँ बारीक बारीक चॉप कर लिया है। ये हरा धनिया लिया है, दो मैंने हरी मिर्च ली है, जिसे भी बारीक बारीक कट कर लिया है। एक कप यहाँ मैंने सूजी ली है, आधा कप मैंने यहाँ दही लिया है। दही ज़्यादा खट्टा नहीं है, एकदम फ्रेश दही है। तो सबसे पहले हम हमारा बैटर बनाकर तैयार करेंगे। तो यहाँ मैंने एक बाउल लिया है, बाउल के अंदर हम सूजी डाल देंगे, दही डाल देंगे और इसे अच्छे से मिला देंगे। थोड़ा थोड़ा करके हम इसके अंदर पानी डाल देंगे। तो आधा कप मैंने यहाँ पानी डाल दिया है और इसे अच्छे से मिला लिया है। ये देखिए, अब हम इसे पंद्रह बीस मिनट के लिए सूजी को फूलने के लिए रख देंगे। तो मैं इसे ढककर एक तरफ रख देती हूँ। तो ये देखिए, हमारी सूजी ने सारा पानी सोख लिया है और एकदम गाढ़ी हो गई है। तो अब हम इसमें थोड़ा सा पानी और डाल देंगे। तो मैं इसमें थोड़ा सा पानी और डाल देती हूँ और फिर इसे अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसके अंदर मसाले ऐड कर देंगे। मसालों में मैंने यहाँ आधी छोटी चम्मच चिली फ्लेक्स लिया है, आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर लिया है, एक चम्मच मैंने यहाँ नमक लिया है और इन सबको अच्छे से मिला देंगे। अब हम इनके अंदर इसके अंदर सब्जियां डालेंगे। तो यहाँ मैं गाजर डाल देती हूँ, हरी मिर्च डाल देती हूँ, <clears throat> पत्ता गोभी डाल देती हूँ, टमाटर, प्याज और हरा धनिया, इन सबको अच्छे से मिला लेंगे।
हमने सब्जियों को अच्छे से मिला लिया है। ये थोड़ा गाढ़ा लग रहा है तो मैं इसमें थोड़ा सा पानी और डाल देती हूँ। अब हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसके अंदर बेकिंग सोडा डालेंगे। तो आधी छोटी चम्मच मैंने यहाँ बेकिंग सोडा डाल दिया। अब हम इसे अच्छे से एक ही डायरेक्शन में मिला लेंगे। गैस पर हमने एक पैन रख दिया है। हम गैस ऑन कर देंगे और इसमें दो छोटी चम्मच तेल डाल देंगे। तो दो छोटी चम्मच हमने इसके अंदर तेल डाल दिया है। तेल को थोड़ा गर्म होने देंगे। तेल हमारा गर्म हो चुका है तो मैं आधी छोटी चम्मच इसके अंदर राई डाल दूंगी। गैस का फ्लेम एकदम सिम कर देंगे और इस तरह बैटर को घोलते हुए हम कढ़ाई के अंदर डाल देंगे। अब हम इसे चारों तरफ अच्छे से फैला देंगे। इस तरह फैला दीजिए। अब बिल्कुल सिम गैस पर दस मिनट के लिए हम इसे एक तरफ से सिकने देंगे। तो मैं इसे ढक देती हूँ और बिल्कुल सिम गैस पर दस मिनट के लिए इसे सिकने देती हूँ। तो ये देखिए, इसे सिकते दस मिनट से ज़्यादा ही हो गए हैं। ये देखिए, ऊपर से एकदम सिक कर तैयार हो गया है। तो अब मैं इसे एक प्लेट के अंदर निकाल लेती हूँ ताकि हम इसे आसानी से पलट सकें। तो इस तरह मैंने इसे प्लेट के अंदर निकाल लिया। अब मैं इसके अंदर वापस दो छोटे चम्मच तेल डाल दूंगी। तेल को थोड़ा सा गर्म होने देंगे। अब हम इसके अंदर राई डाल देंगे। राई को चटकने देंगे। तो ये देखिए, हमारी राई चटक चुकी है। तो अब मैं इसे इस तरह पलटकर इस तरह सिकने के लिए डाल दूंगी। हम इसे दस पंद्रह दस बारह मिनट के लिए एक तरफ से फिर से पकाएंगे। तो मैं इसे ढक देती हूँ और दस मिनट के लिए हम इसे फिर से पका लेंगे। तो ये देखिए, दस मिनट पूरे हो चुके हैं और ये बिल्कुल सिक कर तैयार है। तो मैं गैस बंद कर देती हूँ और इसे निकाल लेती हूँ। एक प्लेट के अंदर निकाल लेंगे इसे। तो ये देखिए कितना अच्छा सिक कर तैयार हुआ है। आप इसे दोनों तरफ से अच्छे से सेक लीजिए। ये देखिए, दोनों तरफ से अच्छे से सिक चुका है। तो मैं इसे कट कर लेती हूँ। तो इस तरह कट कर लेंगे। तो ये देखिए, हमारा परफेक्ट नाश्ता बनकर तैयार हो गया है। आप इसे खांडवे भी कह सकते हैं। ये अंदर से एकदम सिक कर तैयार हो गया है। ये देखिए। तो अब मैं इसे सर्व कर देती हूँ।
तो ये देखिए हमारा वेजिटेबल नाश्ता बनकर एकदम तैयार हो गया है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और अगर आपको मेरी Recipe पसंद आई हो तो मेरे चैनल को subscribe कीजिए, मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरी लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुंच सके। Thank you.